C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है Kaksha-6 के लिए उर्दू की सहायक पाठ्यपुस्तक Urdu Guldasta का ध्वनि पाठ।
सबक नंबर छः, Kachua aur Talaab. ये एक Lok Kahani है। सफ़ा नंबर इकतीस। एक ज़माना ऐसा भी गुजरा है जब दरिंदे मिलजुल कर रहा करते थे। सुना है कि उस ज़माने में वो एक दूसरे की बातें भी खूब समझ लेते थे। एक साल बारिश बिल्कुल नहीं हुई, तमाम नदी, नाले और तालाब सूख गए। पानी की कमी से जानवर मरने लगे। जानवरों का ये हाल देखकर Sher ने तमाम जानवरों का एक Jalsa किया। जलसे में मुख्तलिफ जानवरों ने तकरीर की। ये बहस हुई कि ऐसी क्या तरकीब की जाए कि पानी की कमी से जानवर ना मरे। Langur बोला, हमें किसी ऐसे मुल्क में जाना चाहिए जहां इस खुश्की का डर ख़त्म हो जाए। बच्चों, इसमें एक तस्वीर बनी हुई है। इसमें Sher सभी जानवरों से बात कर रहा है। सफ़ा नंबर बत्तीस। ये सुनकर Kachua फौरन बोला, मगर भाई मैं तो इतना लंबा सफ़र नहीं कर सकता, मैं तो मर जाऊंगा। Saanp ने अपनी राय दी, अच्छा तो फिर ये खुश्की का ज़माना हमें सोकर गुजारना चाहिए। Khargosh ने अपना ख्याल जाहिर किया, लेकिन हम इतने दिन कैसे सो सकते हैं। आखिर में ये बात सामने आई कि सब लोग मिलकर एक तालाब खोदें। बारिश के मौसम में तालाब भर जाया करेगा और इस तरह से पानी की कमी भी दूर हो जाएगी। सबने ये बात मान ली और ये तय हुआ कि अगले दिन से तालाब की खुदाई का काम शुरू किया जाए। सबसे पहले जंगल का राजा इस काम को शुरू करेगा और फिर बारी-बारी सब इसमें हाथ लगाएंगे। आखिर में Geedadh इस काम को पूरा करेगा। बच्चों, इसमें एक तस्वीर है और तस्वीर में चारों तरफ जानवर खड़े हैं। Sher तालाब की खुदाई कर रहा है।
खुदाई का काम शुरू हो गया। जब काम ख़त्म होने को आया और Geedadh की बारी आई तो वो कहीं नज़र नहीं आया। तालाब तो पूरा होना ही था। सफ़ा नंबर तैंतीस। इसलिए Geedadh का इंतज़ार ना करके उसे पूरा कर लिया गया। चंद दिन के बाद ही बहुत ज़ोर की बारिश हुई। पूरा तालाब पानी से भर गया। तालाब के भरने पर फिर Jalsa बुलाया गया और ये फैसला हुआ कि जिन जानवरों ने तालाब की खुदाई की है, वही जानवर यहाँ आकर पानी पी सकते हैं। Geedadh तो काम से जान चुराकर छुपा छुपा फिर रहा था। इस जलसे में शरीक नहीं हुआ, लेकिन उसने झाड़ियों में छुपकर तमाम बातें उनकी सुन ली। उसने सोचा कि उसे सामने नहीं आना चाहिए और छुपकर पानी पीना चाहिए। दूसरे रोज वो सुबह सुबह उठा और दूसरे जानवरों के पहुँचने से पहले तालाब पर पहुँच गया। उसने खूब जी भरकर पानी पिया। फिर ये तरीक़ा इख्तियार कर लिया कि सुबह उठता और चोरी चोरी पानी पीकर भाग जाता। कुछ दिनों तक तो किसी को पता नहीं चला। फिर वो तो अपने आप को बड़ा समझने लगा। एक दिन वो पानी पीने के बाद तालाब में नहाता रहा। उसके नहाने से तालाब का पानी गंदा और मटियाला हो गया। जब दूसरे जानवर पानी पीने आए तो उन्होंने तालाब को गंदा पाया। Sher गुर्राया, ये किसकी हरकत है? सब चीखे, किसने हमारे तालाब को गंदा किया है? सब एक दूसरे की तरफ़ देखने लगे। बड़ी देर के बाद Kachua ने कहा, देखो, मैं तरकीब बताता हूँ कि हम किस तरह से उस चोर को पकड़ें। आप मेरे कमर पर मोम लेप दें। मैं सारी रात तालाब के किनारे बैठकर चोर का इंतज़ार करूँगा और उसको ज़रूर पकड़ लूँगा।
सबने इस राय से इत्तफाक किया और कछुए की कमर पर मोम की तह जमा दी गई। Kachua तालाब के किनारे बैठकर चोर का इंतज़ार करने लगा। उसने अपना सर, पाँव और दुम को खोल में छुपा लिया। वो दूर से एक पत्थर की शक्ल का नजर आने लगा। थोड़ी थोड़ी देर के बाद वो खोल से मुंह निकालता और इधर उधर देख लेता कि कोई आ तो नहीं रहा है। सारी रात इंतज़ार करने के बाद सुबह के करीब उसे झाड़ियों में खड़खड़ाहट सुनाई दी। Kachua जल्दी से तालाब के किनारे खिसक गया। सफ़ा नंबर चौंतीस। और पत्थर की मानिंद बेहिस होकर बैठ गया। Geedadh रोज़ाना की तरह बाहर निकला और उसने इधर उधर देखकर इत्मीनान कर लिया कि उसे कोई देख नहीं रहा है। जब वो कछुए के करीब आया तो उसने देखा कि एक खूबसूरत सा पत्थर पड़ा हुआ है। पांव रखने के लिए ये कितना अच्छा पत्थर है, Geedadh ने सोचा और अपने अगले दोनों पांव उस पर रख दिए। गर्दन झुकाकर पानी पीने लगा। सर उठाकर आगे बढ़ना चाहा तो पांव न हिले, उसके दोनों पांव जम गए थे। इसमें तस्वीर है और तस्वीर में Geedadh एक पत्थर पर बैठा हुआ है। पत्थर यानी वो कछुए पर बैठा हुआ है। Geedadh चिल्लाया, अरे मुझे जाने दो, ये धोखा है, ये चाल है। Kachua बोला, सिर्फ तुम ही धोखा नहीं देना जानते। Geedadh ने धमकी दी, मैं तुम्हारे खोल को तोड़ दूंगा। Kachua बोला, जो जी चाहे करो। Geedadh ने जैसे ही खोल पर मुंह मारा, उसका मुंह खोल में फंस गया। सफ़ा नंबर पैंतीस। Kachua तालाब से आगे बढ़ने लगा। Geedadh ने अपने आप को छुड़ाने की बहुत कोशिश की, मगर वो कामयाब न हुआ। उसने अपने पिछले पांव को जोर से खोल पर मारा, मगर ये क्या, उसके अगले पांव भी जम गए। Kachua उसे इसी तरह ले आया। जब जानवरों ने ये खबर सुनी तो सब Geedadh को देखने के लिए जमा हो गए।
इसमें एक तस्वीर बनी हुई है, इसमें Sher भी है, Langur भी है, Khargosh भी है और Geedadh भी है और उसके पीछे पीछे Lomdi भी है। हर जानवर ने अपने तौर पर Geedadh को बुरा भला कहा। Sher आया तो उसने कहा, उसे जान से मार दिया जाए। उसकी सज़ा का तरीक़ा ये तय हुआ कि Bhediya उसको दुम से पकड़कर घुमाकर ज़मीन पर दे मारे। अगले दिन सुबह सुबह सब जानवर जमा हो गए। सफ़ा नंबर छत्तीस। Geedadh बड़ा Chalak था। उसे रात को जो खाना मिला उसकी चर्बी छुड़ाकर अपनी दुम पर चर्बी उसने मल ली। Bhediya आया और उसने उसे दुम से पकड़कर घुमाया। दुम में चर्बी लगी हुई थी, इसलिए वो पूरी तरह न पकड़ सका और दुम छूट गई। Geedadh दूर जाकर गिरा और उठकर भाग गया। सब जानवर देखते रह गए। उस दिन के बाद से फिर Geedadh तालाब पर नहीं आया, मगर आज भी Kachua तालाब के किनारे सारी रात बैठा रहता है ताकि Geedadh कहीं से आकर पानी को गंदा ना कर दे। सवालात। एक, Sher ने तमाम जानवरों को क्यों जमा किया? दो, जानवरों ने पानी जमा करने का कौन सा तरीका अपनाया? तीन, तालाब की खुदाई किस तरह हुई? चार, Geedadh ने तालाब से पानी पीने का क्या तरीका इख्तियार किया? पाँच, कछुए ने Geedadh को किस तरह पकड़ा? छः, Geedadh को क्या सज़ा दी गई?
अभी आप सुन रहे थे Kaksha-6 के लिए उर्दू की सहायक पाठ्यपुस्तक Urdu Guldasta का ध्वनि पाठ। कार्यक्रम समन्वयक डॉक्टर राजेश कुमार निमेश, वाचन स्वर अफशान सिद्दीकी, तकनीकी समन्वय बटी लैंगलिंगडो, तकनीकी सहायक विकास सांगवान, निर्माण सहयोग सौम्या मलिक, निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T, New Delhi, Bharat.